ओम शांति। आज सुनते हैं 26 दिसंबर 79 के अव्यक्त बापदादा के मधुर महावाक्य। आज की अव्यक्त वाणी का टाइटल है राजयोगी अर्थात त्रिस्मृति स्वरूप। आज की मुरली में बाबा ने राजयोगी तिलक की विशेषता देखते अंतर क्या देखा, साथ साथ बाबा ने त्रिशूल रूप के यादगार की तीन स्मृतियां कौन सी हैं, तीसरा संपूर्ण विजयी की निशानी क्या है, और लास्ट विकारों का परिवर्तित रूप क्या है। हम्म। तो सुनते हैं 26 दिसंबर 79 की मुरली, राजयोगी अर्थात त्रिस्मृति स्वरूप। बाप दादा आज तिलकधारी बच्चों को देख रहे हैं। हर एक के मस्तक पर राजयोगी अर्थात स्मृति भव का तिलक और साथ साथ विश्व राज अधिकारी का राज तिलक। राजयोगी तिलक और राज तिलक दोनों तिलक देख रहे हैं। आप सभी भी अपने दोनों तिलक को सदा देखते रहते हो। बाप दादा सभी के मस्तक पर विशेष राजयोगी तिलक की विशेषता देख रहे हैं। विशेषता देखते हुए अंतर क्या देखा? किसी राजयोगी के मस्तक पर तीन बिंदियों का तिलक है, किसी के मस्तक पर दो बिंदियों का तिलक है, हम्म, और किसी पर तो एक बिंदी का भी तिलक है। <laughs> हाँ, वास्तव में नॉलेजफुल बाप द्वारा विशेष तीन स्मृतियों का, तीन बिंदियों का के रूप में तिलक दिया हुआ है। उन तीन स्मृतियों को त्रिशूल के रूप में यादगार बनाया है। यह तीन स्मृतियां हैं, एक स्वयं की स्मृति, दूसरी बाप की स्मृति और तीसरी ड्रामा के नॉलेज की स्मृति। इन विशेष तीन स्मृतियों में सारे ही ज्ञान का विस्तार समाया हुआ है। नॉलेज के वृक्ष की यह तीन स्मृतियां हैं।
जैसे वृक्ष का पहले बीज होता है, उस बीज द्वारा पहले दो पत्ते निकलते हैं, फिर वृक्ष का विस्तार होता है। ऐसे मुख्य है बीज बाप की स्मृति, फिर दो पत्ते अर्थात विशेष स्मृतियां, आत्मा की सारी नॉलेज और ड्रामा की स्पष्ट नॉलेज, ये दो पत्ते हो गए। इन तीन स्मृतियों को धारण करने वाले स्मृति भाव के वरदानी बन जाते हैं। इन तीन स्मृतियों के आधार पर माया जीत जगत जीत बन जाते हैं। तीन स्मृतियों की संगम युग पर विशेषता है, इसलिए राजयोगी तिलक तीन स्मृतियों का अर्थात तीन बिंदी के रूप में हरेक के मस्तक पर चमकता है। जैसे त्रिशूल से अगर एक भाग खत्म हो जाए तो यथार्थ जो है नहीं कहा जाएगा। एक भी भाग खत्म हो जाए फिर त्रिशूल थोड़ी कहेंगे। संपूर्ण विजयी की निशानी है तीन बिंदी अर्थात त्रिस्मृति स्वरूप। लेकिन होता क्या है, एक ही समय पर तीनों स्मृति साथ साथ और स्पष्ट रहे, इसमें अंतर हो जाता है। कभी एक स्मृति रह जाती और कभी दो और कभी तीन। इसलिए सुनाया कि कोई दो बिंदी के तिलकधारी देखे, कोई एक बिंदी के तिलकधारी देखे, बहुत अच्छे अच्छे बच्चे भी देखे, तो निरंतर तीन स्मृति तिलकधारी भी हैं, अमिट तिलकधारी भी हैं, अर्थात जिस तिलक को कोई मिटा नहीं सकता। जब स्मृति स्वरूप हो जाते हैं तो अमिट तिलकधारी बन जाते हैं, नहीं तो बार बार तिलक लगाना पड़ता है। अभी अभी मिटता है और अभी अभी लगता है। लेकिन संगम युगी राजयोगियों को निरंतर अविनाशी तिलकधारी होना है। माया अविनाशी को विनाश बना ना सके, विनाशी ना बना सके। रोज अमृत वेले इस त्रिमूर्ति के अविनाशी तिलक को चेक करो तो माया सारे दिन में मिटाने की हिम्मत नहीं रख सकेगी। <laughs> तीन स्मृति स्वरूप अर्थात सर्व समर्थ स्वरूप, यह समर्थ का तिलक है। समर्थ के आगे माया के व्यर्थ रूप समाप्त हो जाते हैं। हम्म, कोई व्यर्थ नहीं। माया के पांच रूप पांच दासियों के रूप में आएंगे।
परिवर्तन रूप दिखाई देगा। अब सुनिए परिवर्तन रूप भी क्या दिखाई देगा। विकारों का परिवर्तित रूप काम के रूप में वार करने वाला शुभ कामना के रूप में विश्व सेवाधारी रूप बन जाएगा। इस क्रोध अग्नि के रूप में जो ईश्वरीय संपत्ति को जला रहा है, जोश के रूप में सबको बेहोश कर रहा है, वही क्रोध विकार परिवर्तित हो रूहानी जोश व रूहानी खुमारी के रूप में बेहोश को होश दिलाने वाला बन जाएगा। वाह बाबा, कितना सुंदर परिवर्तित रूप है। यही क्रोध अग्नि योग अग्नि के रूप में परिवर्तित हो जाएगी, जो आपको नहीं, हाँ, जो आपको नहीं जलाएगी लेकिन पापों को जलाएगी। इसी प्रकार लोभ विकार ट्रस्टी रूप अनासक्त वृत्ति के स्वरूप में, उपराम स्थिति के स्वरूप में, बेहद की वैराग्य वृत्ति के रूप में परिवर्तित हो जाएगी। लोभ खत्म हो जाएगा और सदा चाहिए चाहिए के बदले इच्छा मात्रम अविद्या स्वरूप हो जाएँगे। वाह बाबा, <laughs> हर विकार का बाबा परिवर्तित रूप बता रहे हैं। लोभ को चाहिए नहीं कहेंगे, लेकिन जाइए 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 कहेंगे। <laughs> हाँ, लेना है लेना है नहीं, देना है देना है, यह परिवर्तित हो जाएगा। हम्म, यही लोभ अनासक्त वृत्ति व देने वाला दाता के स्वरूप की स्मृति स्वरूप में परिवर्तन हो जाएगा। इसी प्रकार मोह विकार वार करने की बजाय स्नेह के स्वरूप में बाप की याद और सेवा में विशेष साथी बन जाएगा। अहंकार विकार देह अभिमान से परिवर्तित हो स्वाभिमानी बन जाएगा। ऐसे परिवर्तन करने की शक्ति अनुभव करते हो। इन तीन स्मृतियों के आधार पर पांचों को, पांचों का परिवर्तन कर सकते हो। काम के रूप में आए शुभ कामना बन जाए, तब माया जीत जगत जीत का टाइटल मिलेगा। विजयी दुश्मन का रूप परिवर्तन जरूर करता है। जो राजा होगा वह साधारण प्रजा बन जाएगा, तब विजयी कहलाया जाएगा। मंत्री होगा वह साधारण व्यक्ति बन जाएगा, तब विजयी कहलाया जाएगा। वैसे भी नियम है, जो जिस पर विजय प्राप्त करता है उसको बंदी बनाकर रखते हैं, <laughs> अर्थात गुलाम बनाकर रखते हैं। आप भी इन पांच विकारों के ऊपर विजयी बनते हो। आप इनको बंदी नहीं बनाओ, बंदी बनाएंगे तो फिर अंदर उछलेंगे, लेकिन आप इन्हें परिवर्तन कर सहयोगी स्वरूप बना दो तो सदा आपको सलाम करते रहेंगे।
अच्छा, ओम शांति। आज कितना सुंदर बाबा ने कहा, सब विकारों को परिवर्तित करके सहयोगी बनाओ। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।